हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार और कोशिश करते हैं हम जल्दी से एक लाख मूवी शुविन्स तक पहुंच जाएं ताकि हम पॉजिटिविटी जितनी भी आपको हर रोज़ डेमोन्स्ट्रेट करते हैं वो और लोगों तक पहुंच पाए और गूगल बाबा जो हैं, यूट्यूब बाबा जो हैं, हमारे वीडियोस को नीचे ना खींच पाएँ अपने एक अजीब से एल्गोरिथम की वजह से। तो कोशिश ये है कि एक लाख तक जल्दी से पहुँचें और ये जो फैमिली है हैप्पीली थोड़ा सा अपनी वॉइस का वेट थोड़ा सा दिखा पाए। आ, बात करते हैं ईगल की पहले तो Day 10 जो है उसका करीबन है चालीस लाख रुपए, कल पचास लाख रुपए किया था तो लगभग लगभग चालीस पैंतालीस लाख के आसपास करने वाली है। Twenty three point five crore rupees का कलेक्शन हो रहा है और थर्टी करोड़ रुपीज़ इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है। थर्टी फाइव करोड़ रुपीज़ के आसपास इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन होगा, जिसके बाद ये थिएटर से उधर जाएगी। आ, लाल सलाम का जो Day 10 है वो उतना ही है जितना कल था, चालीस लाख रुपए, तो sixty four sixteen point four crore rupees हो गया है और ट्वेंटी सेवन करोड़ हो गया इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन। और ये जो इतना भी आया है वो कल भी हमने बात करी थी, रजनीकांत साहब की वजह से आया है। ईगल का हालांकि जो परिणाम निकला वो थोड़ा बेटर होना चाहिए था। ये रवि तेजा की थोड़ी सी बेटर मूवी है जो उन्होंने ऑफ लेटली फैक्ट्री खोल रखी है इतने सारी मूवीज़ करने की, उसके हिसाब से ये बेटर मूवी थी। वहीं अगर हम बात करें bramayugam की तो bramayugam की तो अगर ये देखा जाए कि ये जितनी ज़्यादा बज़ बना रही है इंडिया के अंदर उतना ज़्यादा <coughs> आउटपुट तो नहीं आया है इसका। डे फोर का कलेक्शन उतना ही है, चार करोड़ रुपए के आसपास जितना कल था, साढ़े चार करोड़ रुपए एट मैक्स होगा, जिसकी वजह से इसका टोटल होगा thirteen point five crore rupees India के अंदर। और वर्ल्ड वाइड जो है वो because of Malayalam cinema and Mammootty थोड़ा सा ये है कि भाई बाईस करोड़ रुपए कल तक रिस्पेक्टेबल नंबर आ गया था, जो कि लगभग लगभग ट्वेंटी एट करोड़ रुपीज़ के आसपास आज पहुंच जाएगा, which is a good number considering कि इसको चार दिन हो गए हैं और इंडिया में ये लिमिटेड लैंग्वेजेस के हिसाब से रिलीज़ हुई है, बाहर भी ये सारी लैंग्वेजेस में नहीं रिलीज़ हुई है, तो उसके हिसाब से ठीक है ये। हालांकि जो वर्ड ऑफ माउथ है, जितने भी लोग इसको देख के आ रहे हैं वो इतनी तारीफ़ें कर रहे हैं कि आगे तक जाना चाहिए था। अब क्या होता है कि अब इसकी बाज अगर इतनी चलती रहती और फिर हिंदी भी रिलीज़ हो जाता तो इसको बहुत बेनिफिट होता। हालांकि ट्रेलर तो हिंदी में आया था, लेकिन क्योंकि ये हिंदी के अंदर भी रिलीज़ नहीं हुई और लैंग्वेजेस में नहीं हुई, तो अब जब ये रिलीज़ होगी तब तक इसका क्रेज़ भी जो है थोड़ा डाई डाउन हो जाएगा, क्योंकि मासी मूवी नहीं है, क्लासी मूवी को उसी टाइम पे ही, बस के टाइम पे ही अपना कुछ बनाना की ज़रूरत हो जाती है। kuch khattaa ho jaay जहाँ पर मिस्टर रंधावा, गुरु रंधावा का डेब्यू था, आज करीबन तीस लाख रुपए ऐड करके तीसरे दिन एक करोड़ रुपए की टोटल रेवेन्यू हुई है। वहीं पर madame Web का जो Day 3 है बहुत ही पुअर रहा है और टोटल मिला के ढाई करोड़ रुपए की इसकी अर्निंग हुई है। तो इसके बारे में अब क्या ही बात करना है इन दोनों मूवीज़ के बारे में। हनुमान का कलेक्शन भी थोड़ा सैटरडे संडे में ठीक ठाक रहा है, साठ लाख रुपए अर्न करे हैं इन्होंने, तो one ninety eight point six crore rupees हो चुका है। जल्दी ये दो सौ करोड़ रुपए टच करेगा, तीन सौ करोड़ रुपए अब टच होता हुआ वर्ल्ड वाइड के मायने में थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, जो कि टू नाइन्टी पे अभी स्टैंड करता है। दस करोड़ रुपए और करना थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है। लैंड ऑफ बैड का जो Day 3 है वो टोटल मिला के एक करोड़ रुपए हुए। हैरानगी की बात है, ये मूवी काफ़ी बेहतरीन है उसके उसके हिसाब से, किसी को पता ही नहीं था कि मूवी आई है, तो शायद उसकी वजह से लियाम नीसन ने यहाँ पर बहुत अच्छी, हेम्सवर्थ ने बहुत अच्छी एक्टिंग करी है, ऊपर से रसल क्रो ने भी बहुत अच्छी एक्टिंग करी है। तो अगर आपके पास टाइम हो और आपके आसपास कहीं लगी है तो जाके देखना, थिएटर एक्सपीरियंस अच्छा है इसका। फाइटर का डे 25 इंप्रेसिव रहा है, ढाई करोड़ रुपए इसने करें तो 208 करोड़ कल तक किया था, 210 के आसपास इसका करोड़ रुपए हो चुका है और 247 करोड़ 347 करोड़ रुपीज़ के आसपास इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है। तो साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए के आसपास ये मेरे ख्याल से ट्यूसडे को टच कर जाएगी। वहीं Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya आज अच्छी खासी जंप आई है डे टेन के अंदर, आज छः करोड़ रुपए के आसपास ये करेगी, कल पाँच किया था तो 54 करोड़ जो है वो 60 करोड़ हो गया नेट इंडिया के अंदर और वर्ल्ड वाइड कलेक्शन इसका 102 करोड़ रुपए के आसपास हो गया है। ये सुबह ही हमने डिस्कस किया था कि ये आज सेंचुरी मारेगी तो सेंचुरी मार दी है, काफ़ी अच्छी कलेक्शन इसकी आई है। ये अभी फर्स्ट चॉइस है, अब क्योंकि इसके आगे कोई बहुत बड़ी मूवी रिलीज़ नहीं हो रही है तो शाहिद कपूर की मूवी के पास एक और रन है जब तक क्रैक रिलीज़ नहीं हो जाती और तब तक तो ये आराम से पैसे कमा सकती है, बट होपफुली क्रैक चलेगी और ये भी चलेगी और बाकी की जो मूवीज़ हैं वो थोड़ी सी फिर स्लो डाउन हो जाएगी, फाइटर एक्सेट्रा, हनुमान kuch khattaa ho jaay वो थोड़ी सी स्लो डाउन हो जाएंगी। ठीक है, बाकी जल्दी मिलते हैं और रिव्यूज़ और अपडेट्स हैं, स्टे कनेक्टेड, बाय बाय। एक और वीडियो में डिस्कशन करेंगे कि साउथ के जो डायरेक्टर्स हैं वो एक अनयूजुअल बिहेवियर दिखा रहे हैं आज के टाइम के हिसाब से, वो अनयूजुअल बिहेवियर क्या है डिस्कस करते हैं।